आज हम आपको सिखाएंगे त्रिकोणमिति। जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ है त्रिकोणमिति का परिचय। त्रिकोणमिति, त्रि मतलब तीन, कोण मतलब कोण और मिति मतलब मापन। तीन कोणों का माप जिसमें हो वो क्या कहलाता है, त्रिकोणमिति। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें आपको सिखाएंगे कुछ बेसिक चीजें, फिर आपको लगवाएंगे सवाल। चलिए बात करते हैं कुछ बेसिक चीजों की। तो दोस्तों अगर हम बात करें समकोण त्रिभुज की, समकोण त्रिभुज की मान लेते हैं कोण ए, ये कोण बी और ये सी है। तो समकोण त्रिभुज में बी समकोण है यानी 90 डिग्री, और अगर ये 90 डिग्री है तो ये 45 और ये 45, तो कोण ए 45 और कोण सी 45 डिग्री के होंगे। क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इतनी बात आपको समझ में आई होगी कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। ये 45, ये 45, 90 और कोण बी 90, तो 90 प्लस 90 180 डिग्री। अगर दोस्तों हम बात करें इस वाली भुजा की, तो इसे बोलते हैं आधार, इस वाली भुजा को बोलते हैं लंब, और समकोण जो बी है इसके सामने वाली भुजा को बोलते हैं कर्ण। इतनी बात आपको समझ में आई होगी, आधार, लंब और कर्ण। तो दोस्तों इसे प्रदर्शित कर लेते हैं ए से, यानी इसे नाम दिया गया ए, इसे एल लंब और कर्ण के। इसे दोस्तों बोलते हैं बेस, इसे बोलते हैं परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेनियस यानी कर्ण। हाइपोटेनियस कर्ण, परपेंडिकुलर लंब और बेस होता है आधार। तो हमने इसको एक नाम दिया, यानी आधार को ए से लिखा, लंब को एल से और कर्ण को के से। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अब दोस्तों अगर हम बात करें त्रिकोणमिति अनुपात की, किसकी, त्रिकोणमिति अनुपात की, तो त्रिकोणमिति अनुपात क्या होता है? आपसे कोई पूछे कि त्रिकोणमिति में त्रिकोणमिति अनुपात कितने होते हैं, तो दोस्तों ध्यान दीजिए त्रिकोणमिति अनुपात कैसे निकाले जाते हैं और कौन-कौन से होते हैं। तो आज हम आपको त्रिकोणमिति निकालना यानी त्रिकोणमिति अनुपात निकालना भी सिखा रहे हैं। उसके बाद आपको पता चल जाएगा कितने त्रिकोणमिति अनुपात होते हैं।
तो देखिए दोस्तों, त्रिकोणमिति अनुपात अगर हम बात करें इसकी समकोण बी की, तो बी के सामने वाली भुजा हमेशा ही कर्ण होगी और बाकी जैसे बात करें अगर कोण ए के लिए तो कोण ए के लिए आधार ये होगा, लेकिन अगर कोण सी की बात करें तो आधार ये हो जाता है, लेकिन कर्ण हमेशा यही रहेगा। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। तो दोस्तों कर्ण का जो अनुपात है किसका, कर्ण का यानी के का, के का अनुपात किसके साथ हो सकता है, आधार के साथ। कर्ण का अनुपात आधार के साथ होगा और कर्ण का अनुपात किसके साथ होगा, लंब के साथ। कर्ण का अनुपात लंब के साथ होगा। अगर हम बात करें दोस्तों आधार की, तो आधार का अनुपात कर्ण के साथ होगा, आधार का अनुपात कर्ण के साथ होगा और आधार का अनुपात लंब के साथ, आधार का अनुपात लंब के साथ। और अगर हम बात करें लंब की, तो लंब का अनुपात एक बार कर्ण के साथ, लंब का अनुपात कर्ण के साथ और लंब का अनुपात आधार के साथ होगा। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अब दोस्तों हुआ क्या, एक दो तीन चार पाँच छः, छह त्रिकोणमितीय अनुपात निकल के आए। इनको एक नाम दे दिया गया है, जैसे कर्ण का अनुपात अगर आधार के साथ है, किसके साथ, कर्ण का अनुपात आधार के साथ है तो इसे नाम दिया गया सेक। लेकिन ये पूरा नहीं हुआ तो इसके साथ में एक कोण दिया गया जिसे नाम दिया गया थीटा, तो उसे क्या बोलते हैं, सेक थीटा। ऐसे ही दोस्तों कर्ण का अनुपात जब लंब से निकाला गया तो उसे एक नाम दिया गया कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा। ऐसे ही आधार का अनुपात जब कर्ण से निकाला गया तो उसे नाम दिया गया कॉस थीटा। क्या नाम दिया गया, कॉस थीटा। ऐसे दोस्तों आधार का लंब के साथ, किसका, आधार का लंब के साथ जब निकाला गया तो उसे नाम दिया गया कॉट थीटा, यानी कॉट थीटा। और जब लंब का कर्ण के साथ अनुपात निकाला गया तो उसे नाम दिया गया साइन थीटा। और जब लंब का आधार के साथ निकाला गया तो नाम दिया गया टेन थीटा। तो दोस्तों ये त्रिकोणमिति अनुपात है, sec theta, cosec theta, cos theta, cot theta, sine theta, tan theta. तो इसे क्या किया गया, क्रमबद्ध तरीके से यहाँ पे लिख देते हैं। ये पूरे क्रमबद्ध तरीके से नहीं लिखा हुआ, यानी सबसे पहले दोस्तों क्या आता है, साइन थीटा, फिर cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और कॉसेक थीटा। तो आपको इतनी बात समझ में आई होगी कि त्रिकोणमिति अनुपात कितने होते हैं, छह होते हैं, sine, cos, tan, cot, sec, cosec. तो देखिए, तो साइन थीटा अगर बात करें, साइन थीटा बराबर क्या होगा, तो आपको अभी हमने निकलवाया था साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण, यानी एल बटे के। ऐसे ही अगर बात करें कॉस थीटा की, तो आधार बटे कर्ण, ये दोस्तों आधार और बटे कर्ण। देखिए जो अनुपात है वो हम क्या कहिए हैं, बटे में कर दिए हैं। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अगर टेन थीटा की बात करें तो टेन थीटा लंब बटे आधार, तो लंब बटे आधार। ऐसे ही अगर बात करें कॉट थीटा की, तो आधार बटे लंब, आधार बटे लंब। ऐसी बात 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 करें सेक थीटा की, तो सेक थीटा कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार। और कॉसेक थीटा कर्ण बटे लंब, यानी के बटे एल। अब दोस्तों आपके मन में एक डाउट होगा कि आप इसे इतना लिख दिए, लेकिन हम कैसे इसे याद कर पाएंगे। देखिए साइन थीटा लंब बटे कर्ण, कॉस थीटा आधार बटे कर्ण, इसे कैसे याद करें। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक छोटी सी ट्रिक बता रहे हैं। क्या कर रहे हैं, एक छोटी सी ट्रिक बता रहे हैं जिससे आप आसानी से समझ पाएँ और ये छः के छः त्रिकोणमिति आसानी से निकाल पाएँ। तो देखिए एक फार्मूला आपको याद रखना है, लाल बटे कक्का, यानी छोटा सा ट्रिक। तो इसे दोस्तों बोलते हैं साइन। तो लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, ये है लंब और बटे ये क्या है, कर्ण। अगर हम इधर से चलें तो लंब बटे कर्ण आधार बटे कर्ण और लंब बटे आधार, यानी साइन कॉस टेन और फिर इधर से कॉट सेक कोसेक। तो ये छह त्रिकोणमिति अनुपात होते हैं। तो आप कैसे याद कर सकते हैं, लाल बटे कक्का के माध्यम से इन्हें याद कर सकते हैं। बस आपको याद रखना है लाल बटे कक्का। यहाँ से आपको स्टार्ट करना है साइन कॉस टेन, यानी साइन के लिए लंब बटे कर्ण, कॉस के लिए आधार बटे कर्ण, टेन के लिए लंब बटे आधार। अगर कॉट की बात करें तो आधार बटे लंब, सेक की बात करें कर्ण बटे आधार, और अगर कॉसेक की बात करें तो कर्ण बटे लंब। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अगर कॉस कॉस थीटा की बात करें तो आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण, तो आप लाल बटे कक्का के माध्यम से याद कर सकते हैं। आपको ये छह त्रिकोणमिति अनुपात याद होने चाहिए। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। ये हो जाएगा आधार बटे लंब।
इसकी बात करें तो ये कर्ण बटे आधार और ये कर्ण बटे लंब। तो ये दोस्तों एकदम बेसिक चीज थी जो हमने आपको सिखाया कि त्रिकोणमितीय अनुपात क्या होता है। तो त्रिकोणमितीय अनुपात आपको निकाल के बताए कैसे निकाले जाते हैं और आपको समझ में आ गए होंगे कि कितने त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, sine, cos, tan, cot, sec, cosec. तो ये थे छह त्रिकोणमितीय अनुपात। इतनी बात आपको समझ में आई होगी, आप इसे नोट कर लीजिए। फिर दोस्तों बात करते हैं पाइथागोरस प्रमेय की। तो आपने इसे नोट कर लिया होगा। अब बात कर लेते हैं पाइथागोरस प्रमेय की। तो पाइथागोरस प्रमेय का फार्मूला दोस्तों क्या होता है वो हम आपको बता रहे हैं, उसे आप जानने के बाद आसानी से सवाल लगा सकते हैं। पाइथागोरस प्रमेय, तो पाइथागोरस प्रमेय की बात करें तो पाइथागोरस प्रमेय का जो फार्मूला है ये दोस्तों होता है कर्ण का स्क्वायर, यानी कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो ये हो गया पाइथागोरस प्रमेय का फार्मूला। तो हमने इसे क्या नाम दिया, के, यानी के का स्क्वायर बराबर ये आधार यानी ए का स्क्वायर और प्लस लंब यानी एल का स्क्वायर। तो के का स्क्वायर बराबर ए का स्क्वायर प्लस एल का स्क्वायर। तो ये हो गया पाइथागोरस प्रमेय का फार्मूला। आप इसे नोट कर लीजिए, फिर आपको हम लगवाते हैं एक एग्जाम्पल और फिर आपको उसमें समझाते हैं कि इसका यूज कैसे होगा। तो आप इसे नोट कर लीजिए, फिर बात करते हैं एक एग्जाम्पल की, यानी एक उदाहरण आपको सिखाते हैं और वो आप लगा लेंगे, फिर आपको समझ में आ जाएगा पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है। फिर आपको हम लगवाएंगे आगे सवाल। देखिए दोस्तों, आपके सामने एक उदाहरण लिखा हुआ है यानी एग्जाम्पल। किसी समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण बी समकोण है तथा टेन थीटा बराबर तीन बटे चार है, तो शेष त्रिकोणमिति अनुपात ज्ञात करें। तो देखिए टेन थीटा का मान दे रखा है और हमें अन्य त्रिकोणमिति यानी बचे हुए शेष त्रिकोणमिति अनुपात निकालने हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें बनाना होगा एक समकोण त्रिभुज।
तो एक समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण बी कह रखा है समकोण है, यानी कोण बी नब्बे डिग्री है। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। यहाँ पे दोस्तों टेन थीटा का मान दे रखा है तीन बटे चार। तो टेन थीटा बराबर होता क्या है दोस्तों, हमने आपको सिखाया था लाल बटे कक्का, कि आप लाल बटे कक्का के माध्यम से निकाल सकते हैं। तो देखिए इधर से जब चलेंगे तो साइन कॉस टेन, तो टेन के लिए क्या होगा, लंब बटे आधार, तो ये हो जाएगा लंब और बटे आधार, तो ये लंब और बटे आधार, टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार। तो लंब कितना है दोस्तों, तीन। तो इस समकोण त्रिभुज में लंब हमने बताया था ये लंब होता है, ये लंब होता है, ये आधार और ये कर्ण। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। तो लंब कितना है दोस्तों, तीन है, जैसा कि दे रखा है। कितना दे रखा है, तीन। लंब कितना दे रखा है, तीन, और आधार कितना है, चार। तो लंब दे रखा है, आधार दे रखा है, हमें निकालना क्या है दोस्तों, कर्ण निकालना है, यानी कर्ण का मान निकालना है। तो हमने आपको सिखाया था पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय के लिए फार्मूला आपको सिखाए थे, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर और प्लस लंब का स्क्वायर। तो हमें कर्ण का मान निकालना है, आधार दे रखा है कितना, चार, तो चार दे रखा है ए का मान यानी आधार, तो आधार का यानी चार का स्क्वायर प्लस लंब कितना दे रखा है, तीन, तीन का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर दोस्तों निकालना है। तो क्या करेंगे, चार का स्क्वायर करेंगे, तो चार का स्क्वायर कितना होता है, सोलह प्लस तीन का स्क्वायर नौ, तो सोलह और नौ पच्चीस, तो के का स्क्वायर बराबर पच्चीस। तो हम क्या करेंगे, के बराबर अंडर रूट पच्चीस और रूट पच्चीस बराबर क्या होगा, पाँच, यानी जो कर्ण का मान होगा वो होगा पाँच। तो कर्ण का मान निकल के आ गया दोस्तों पाँच। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। सबसे पहले हमने क्या किया, एक समकोण त्रिभुज बनाया और उसमें टेन थीटा के मान रख दिए और हमने पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का मान निकाल लिया। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अब हमें क्या करना है, शेष त्रिकोणमितीय अनुपात निकालना है। तो देखिए शेष त्रिकोणमितीय अनुपात अगर हम बात करें साइन थीटा की, तो साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। तो लंब कितना है दोस्तों इसमें, तीन, और कर्ण कितना है, पांच। तो ये हो गया साइन थीटा का मान तीन बटे पाँच। ऐसे ही हम निकाल लेंगे। देखो साइन, अब कॉस का, तो कॉस थीटा बराबर क्या होगा, तो देखिए इसमें साइन के लिए लंब बटे कर्ण, तो कॉस के लिए आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। तो देखिए इस चित्र में आधार कितना है, तो आधार चार है, कर्ण कितना है, पांच। तो ये हो गया कॉस थीटा का मान चार बटे पाँच। अब बात करते हैं टेन थीटा की। तो टेन थीटा का दोस्तों तो निकाल रखे हमने, कितना आया था, अगर टेन की बात करें तो लंब बटे आधार, लंब कितना है तीन, आधार है चार, तो तीन बटे चार आ जाएगा। तो ये तो वैसे भी दे ही रखा था सवाल में, हमें बाकी शेष पूछा हुआ था तो हमने साइन निकाला, कॉस निकाला, टेन दे रखा है, तो इसके बाद कॉट का निकाल लेंगे, किसका, कॉट थीटा। तो cot theta sine cos tan, तो कॉट इधर से चलेगा यानी आधार बटे लंब, आधार बटे लंब। तो दोस्तों आधार कितना है चार और लंब कितना है तीन, तो ये हो गया कॉट के लिए। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अगर हम बात करें सेक थीटा की, तो देखिए साइन कॉस टेन यहां तक चले और इधर से चलना है, कॉट सेक कोसेक, तो सेक के लिए निकालना है कर्ण बटे आधार, तो कर्ण बटे आधार, कर्ण कितना है चित्र में पांच, आधार कितना है चार, तो ये हो गया सेक थीटा। अगर हम बात करें कोसेक थीटा की, तो कोसेक थीटा देखिए साइन कॉस टेन यहाँ तक गए और कॉट कॉट सेक कोसेक यानी कर्ण बटे लंब, तो कर्ण बटे लंब, कर्ण कितना है दोस्तों पांच और लंब कितना है तीन, तो ये हो गया कोसेक थीटा। तो छः के छः त्रिकोणमितीय अनुपात निकल के आए, जिसमें एक त्रिकोणमितीय अनुपात निकल के दे रखा था, यानी सवाल में ही निकाला हुआ था, हमें पांच शेष निकालने थे। पांच शेष कौन हो गए, साइन थीटा, कॉस, टेन तो दे रखा था, कॉट सेक और कॉसेक थीटा। तो ये हो गए शेष पांचों त्रिकोणमितीय अनुपात, एक तो टेन दे ही रखा था। इस तरीके से कोई भी सवाल आपसे पूछे तो आप इस तरीके से आसानी से निकाल सकते हैं। अगर यहाँ पे कुछ और दे देता, साइन कॉस जो भी देता, तो हम इसी तरह क्या करते, पहले उसका मान निकाल लेते, मान निकालने के बाद यहाँ पे रख देते और उसके बाद पाइथागोरस प्रमेय से किन्हीं दो भुजाओं को दे देता, तीसरी निकालने को बोलता, हम तीन थ्री निकाल लेते, जो भी निकल के आता उसके बाद हम बाकी यानी शेष त्रिकोणमितीय अनुपात आसानी से निकाल सकते थे। तो दोस्तों आपको समझ में आया होगा, उम्मीद करते हैं अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। इससे आगे दोस्तों हम लगवाएंगे आपकी किताब से सवाल यानी बुक से जो भी सवाल होंगे त्रिकोणमिति के वो प्रश्नावली हम स्टार्ट करेंगे और आपको सवाल लगवाएंगे, एक एक सवाल आपको लगवाएंगे और अच्छी तरीके से समझाएंगे। अगर दोस्तों हमारा तरीका आपको अच्छा लगा हो, हमारी ट्रिक आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में ही बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो डाले जाएं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। फिलहाल दोस्तों आज इतना ही, इससे आगे मिलेंगे आपको हम अगले वीडियो में। Thank you.